Indian star allrounder Hardik Pandya लंबे समय से टेस्ट cricket से दूर चल रहे हैं, लेकिन अब जो अपडेट सामने आ रही है वो ये कि हार्दिक पांड्या जल्द ही टेस्ट cricket में भारतीय टीम से खेलते हुए नजर आ सकते हैं। जल्द ही व्हाइट जर्सी में उनके cricket प्रशंसक खेलते हुए उन्हें देख सकते हैं। पीठ की चोट के कारण हार्दिक पांड्या ने टेस्ट cricket को छोड़ा था, लेकिन अब जो अपडेट सामने आ रही है वो ये कि बीसीसीआई हार्दिक पांड्या से उनके टेस्ट cricket की वापसी पर जल्द ही बात कर सकता है। तो अपनी इस रिपोर्ट में हम देखने वाले हैं कि हार्दिक पांड्या कब टेस्ट cricket में वापसी कर सकते हैं भारतीय टीम के लिए और क्यों बीसीसीआई उनको टेस्ट cricket में वापसी कराना चाहती है। सूत्रों की माने तो टीम इंडिया के स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या जल्द ही भारतीय टीम के लिए एक बार फिर टेस्ट cricket में खेल सकते हैं, क्योंकि बीसीसीआई और सिलेक्शन कमेटी हार्दिक पांड्या से उनके टेस्ट वापसी को लेकर बात करने वाले हैं, क्योंकि उनका मानना है कि अगर भारतीय टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में प्रवेश कर जाती है तो हार्दिक पांड्या भारतीय टीम के लिए अहम भूमिका निभा सकते हैं। बीसीसीआई के अधिकारी के अनुसार अभी हार्दिक पांड्या को टेस्ट वापसी में कोई जल्दी नहीं है, लेकिन हां कुछ स्पष्टता जरूरी है। अगर भारतीय टीम डब्ल्यूटीसी के फाइनल में जगह बना लेती है तो हम जरूर हार्दिक पांड्या से बात करने वाले हैं कि क्या वो डब्ल्यूटीसी के फाइनल के लिए उपलब्ध रहेंगे या नहीं, क्योंकि बुमराह और पंत के ना रहने पर वो भारतीय टीम में अहम रोल अदा कर सकते हैं, लेकिन उनके ऊपर टेस्ट cricket में वापसी करने का कोई दबाव नहीं डाला जाएगा। हार्दिक पांड्या ने चोट के कारण अपना पिछला टेस्ट मैच साल 2018 में इंग्लैंड के खिलाफ खेला था, मगर पीठ में लगी चोट के कारण उन्होंने टेस्ट cricket न खेलने का फैसला किया था। लेकिन अब जब हार्दिक पांड्या टी ट्वेंटी cricket और ओडीआई cricket में पूरी तरीके से फिट लग रहे हैं तो बीसीसीआई उनको टेस्ट cricket में भी खिलाने की सोच रही है, क्योंकि इंग्लैंड में हार्दिक पांड्या बतौर ऑलराउंडर अहम भूमिका निभा सकते हैं और जब जसप्रीत बुमराह और ऋषभ पंत भी भारतीय टीम में डब्ल्यूटीसी का फाइनल नहीं खेल पाएंगे तो वहां पर भी हार्दिक पांड्या मिडिल ऑर्डर में ऋषभ पंत की भूमिका अदा कर सकते हैं बैटिंग से, वहीं बॉलिंग में भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। तो बतौर ऑलराउंडर डब्ल्यूटीसी के फाइनल के दृष्टिकोण से हार्दिक पांड्या काफी अहम हो जाते हैं अगर वो डब्ल्यूटीसी के फाइनल के लिए अपने आप को उपलब्ध करते हैं। तो अगर हम पांड्या के टेस्ट करियर पर नजर डालें तो उन्होंने 11 टेस्ट मैचेस खेले हैं, 532 रन स्कोर किया है, 108 रन उनका बेस्ट स्कोर है, एवरेज उनका 32 का है। ये बतौर ऑलराउंडर एक बढ़िया एवरेज माना जाएगा। वहीं एक शतक और चार अर्धशतक भी इस लंबे फॉर्मेट में हार्दिक पांड्या ने लगाए हैं। विकेट कॉलम में अगर हम देखें तो 17 विकेट उनके नाम है और बेस्ट 5 विकेट 28 रन देकर हार्दिक पांड्या ने लिए हैं। तो अगर हार्दिक पांड्या अपने आप को उपलब्ध करते हैं डब्ल्यूटीसी के फाइनल में तो बीसीसीआई और सिलेक्शन कमेटी ने ठान लिया है कि उनको वापसी कराएंगे टेस्ट cricket में। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।